जैसे की देख रहा है ए रहा Redmi 3S Prime और ए रहा Redmi Note 3 यह 32GB वाला और 3GB बाला भरसन है और यह भी 32 बाला और 32GB बाला भरसन है तो चलिए इसको मैं पिछले 6 महाने से यूज़ कर रहा हूँ और इसको मैं पिछले 2 महाने से यूज़ कर रहा हूँ तो दोनों ही मेरा regular set है मैं दोनों को ही use करता हूँ तो चलिए आज मैं इन दोनों के अंदर comparison करने वाला हूँ Consum well better है और Consum well का performance better है तो चलिए दोस्तो इसका price है 9000 रुपई और इसका है 12000 रुपई तो चलिए दोस्तो आज मैं शुरू करता हूँ इन दोनों का comparison जैसे कि देख रहे हैं दोनों का looking style बहुत है यह hand पर फिल बहुत अच्छा होता है easy to hand है और यह थोड़ा बड़ा है 5.5 inch HD है तो इसको एक हाथ से use करना थोड़ा थोड़ा hard है और इसको एक हाथ से आसानी से हम use कर सकते हैं ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं दोनों में अभी हम comparison करेंगे दोनों के finger print test करते हैं कैसे काम करता है देखिए दोनों को मैं एक साथ touch करने वाला हूँ देखिए यह देखिए पहले 3S वाला काम हुआ उसके बाद redmi note 3 हुआ तो चलिए और एक बर मैं टेस्ट करके दिखाता हूँ देखिए देखिए पहले 3S काम कर रहा है उसके बाद redmi note 3 हुआ है तो चलिए एक साथी मैं टच कर रहा हूँ यह देखिए टच किया यह देखिए तो जैसे कि देख रहा है तो चलिए पहले मैं शेटिंग्स पर जाता हूँ इसका भी सेटिंग्स पर जाता हूँ मैं इसका भी सेटिंग्स पर जाता हूँ देखिए जैसे कि देख रहे हैं चलिए इसका मैं brightness फूल कर देता हूँ जैसे कि देख रहे है यहाँ पर यहाँ पर देखिए Android 5.1 है और यहाँ पर देखिए MIUI 8.0 है ठीक है और 3GB और 32GB वाला है और इसका एबोट्स में देख लिजिए यहाँ पर देखिए Marshmallow अपडेट है 6.0.1 और MIUI 8.1 इस्टेबल वर्षन है और 3GB वाला वा 3GB वाला है ठीक है तो चलिए अब मैं दिखाता हूँ इसका RAM कितना अबिलेटी है तो चलिए जैसे कि मैं चेक करने वाला हूँ देखिए पहले तो मैं फुरा क्लीन कर लेता हूँ देखिए 1.5GB अब हम इसको 3S पे चेक करते हैं 3S पे देखिए 1.5GB इसमें भी अबेलेबल है देखिए अब इसको मैंने क्लीन किया तो 1.6GB एबेलेबल हो गया तो हमेशा इसे ही होता है दोनों ही मुवाइल पे 1.5GB और 1.3GB फिर मिलता है आउट आउट आप 3GB ठीक है तो चलिए अब हम बाकी टेस्ट करते हैं दोनों का मैं सेम एप्स ओपेन करूंगा ठीक है एक इसाथ उसके बाद टेस्ट करूंगा कैसा है ठीक है तो चलिए हम मैं शुरू करता हूँ तो पहले हम गैलरी ओपेन करेंगे ठीक है देखते हैं मैं एक साथ दुनों को टच करने वाला हूं उसके बाद देखना कॉन सा पहले ओप्स आप आपन होता है इस पढ़िए एक साथ तेच किया, इसमें भी रिड्मी प्री फस्ट है, चलिंग मैं म्यूजिक ओन करता हूं, देखिये, इसमें रिड्मी 3S पस्ट हो गया, चलिंग मैं सेस्टिंग और दूनों, एक साथ, देखिए, दुनों ही सेम है, इसका brightness थोड़ा ज़्यादा है, 3S का, और रेडमी 3S का brightness थोड़ा कमा रहा है, हलाकि ये full brightness में दिया है, और फूल ब्राइडनेस में नहीं है, ये water brightness है, जैसे कि आप देख रहे हो, मगर इसको देखिए, full brightness किया है, ठीक है, तो चलिए अब मैं security दोनों का on करता हूँ, एक साथ, चलिए, किया, इसमें दोनों ही similar है, कुछ फ़रक नहीं, अब मैं play store on करता हूँ, ठीक है, तो चलिए इसका मैं net on कर लेता हूँ, दोनों में ही geo का sim है, same network है, अब मैं play store on करता हूँ, ये रहा किया, 3S थोड़ा slow आ रहा है, redmi note 3 first है, तो 3S का processing थोड़ा slow है, जैसे कि देख रहे हैं, अभी भी load हो रहा है, मगर same network है, दुनों ही में geo का sim है, अभी भी load हो रहा है, तो चलिए, ये तो slow हो गया, अब चलिए, मैं थोड़ा, इसका inbuilt app चेक कर लेता हूँ, जैसे कि देखिए clock चेक करता हूँ, ठीक है, ये रहा, इसमें दुनों ही same है, चलिए, अब मैं calculated on करता हूँ, इसमें 3S first हो गया, चलिए, अब मैं campus on करता हूँ, ठीक है, ये लो campus, दुनों ही same है, 3S तो रह सुलो था, अब चलिए recorder, दुनों ही same है, अब चलिए, मैं scanner on करता हूँ, देखिए, दुनों ही similar है, अब मैं चेक करने वाला हूँ, चलो radio चेक कर लेता हूँ, दुनों ही same है, Google Caps चेक कर लेता हूँ, तो चलिए, दुनों ही एक साथ voice search चेक करते हैं, देखिए, इसमें 3S first हो गया, अब चलिए, मैक्रोम चेक करता हूँ, देखिए, इसमें note 3 first है, वह इदर चेक करते हैं, देखिए, दोनों ही same है, चलिए, अब calendar run करके देखते हैं, calendar किदर है, देखिए, इसमें note 3 first हो गया, चलिए, अब MI का store open करके देखते हैं, देखिए, Redmi Note 3 first हो गया, अब मैं browser open करता हूँ, ठीक है, दोनों का browser, इन बर्ड जो है, देखिए, इसमें भी Redmi Note 3 first हो गया, चलिए, Max player on करता हूँ, दोनों ही same, Facebook on करके दिखाता हूँ आपको, दोनों ही same, देखिए, दोनों ही same है, अब चलिए, मैं notes on करके दिखाता हूँ, चलिए, notes भी same है, चलो, हम आजन on करते हैं, जैसे की देख रहे हो, Redmi Note, Redmi 3S इसमें आगे निकल गया, चलो, Redmi 3S आगे है, ठीक है, अब चलो, camera थोड़ा टेस्ट कर लेते हैं, camera दोनों में कैसा होता है, देखिए, इसमें camera तो Redmi Note 3 का first होता है, तो चलिए, मैं picture उठा के थोड़ा दिखा देता हूँ, कैसा picture आता है दोनों है, जैसे की देख रहे हैं, दोनों का quality, आप सायद समझ पा रहे होंगे, इसमें Redmi 3S का picture quality ज्यादा बेटर है, मगर Redmi Note 3 का खराब नहीं है, मगर एकदम real quality का picture देता है, मगर Redmi Note 3 से better है 3S, जैसे की आप देख पा रहे हैं, सायद, 3S में color quality बहुत अच्छा है, और Redmi Note 3 में उतन किया हुआ है, दोनों का, तो मुझे जो score मिला, बहुत ही चाओकाने वाला score था, जैसे की देख पा रहे हैं, दोनों का score, एक में 32 है, 32,000, और एक में 76,000, समझ पा रहे हैं, दोस्तों, दोनों में फर्क क्या है, इसका price है 12,000, और इसका है 9,000, ठीक है, अब आप दोनों ही स चलो, मैं और एक बाद टेस्ट करने दे देता हूं, देखिए, आप लोग भी देख लो, देखो इसमें भी Redmi Note 3 फास्ट आड़ा है, Redmi Note 3 में शुरू हो गया टेस्ट, वागर अभी भी इसमें चालू नहीं हुआ, देखिए, 3S सो रहा है भाई, सो गया, देखो 3S में चलो हुआ है, तो यह टेस्ट होने में बहुत टाइम लगता है, तो चलिए, टेस्ट होने देते हैं हम, कर देते हैं, कि अाको बहुते हैं छत्या है। गगते हैं, करने व들 yourselves कृआने हैं, पत्पी का दीए, तो पंढ़े बहँते हैं तो बहोता है को देते हैं, कि यह नहीं कि रेडमी नोट 3 बहुत आगे हैं मगर 3S बहुत स्लो है कि 3S में अभी भी नहीं इस्टाट वह देखिए अब 3S में इस्टाट हो रहा है आप खुद अपने आखों से देख सकते हैं दोनों में डिफ्रेंस क्या है कि यह देखो यह वाला 3S है और यह वाला रेडमी नोट 3 है दोनों देखो एक साथ देखो हुआ है देखिए और यह अब चलिए देखाता हमें देखिए और यह अब चलिए देखाता हमें देखिए इसमें रेम टेस्ट कंप्लीट हो गया है इसमें अभी रेम टेस्ट चल रहा है इसमें अभी सीप्यू टेस्ट हो रहा है देखिए दोनों में डिफ्रेंस कितना है पॉसेसिंग भी चेक कर लिए कर से दोनों में पॉसेस हो रहा है कर दोनों में पॉसे हो रहा है जैसे कि देख रहा है इसमें 67 परसेंट हुआ इसमें 70 परसेंट हो गया यह बाला देखिए रेडमी नोट रेस्ट है यह बाला और यह बाला रेडमी नोट 3 है यह देख लीजिए अब आपको डिफ्रेंस मिलेगा दोनों जब कंप्लीट हो जाएगा तब आप लोगों को हीज डिफ्रेंस मिल जाएगा दोनों का बेंचमार्क स्कूर कितना होता है बाला दोनों कितना है जाएईश कर दोनी मिलेगा मैंदहकर पाला बाला Schweiz बाला बालाekt बाला है यह बाला यह दोनो मिलेगियों क मिलेगा रेखखवाह बाला बाल बालाएब ऐाल बाला चक्क्षण का कर दो कर दो कर देखिए इसमें कम्प्लीट होने बाला है अभी 99 परसेंट हो गाया रेड्मी 3S नोट 3 पर देखिए रेड्मी नोट 3 पर देखिए अंटूटी स्कूर कितना आया है 76,000 ठीक है जैसे कि पूरा स्कूर आप ठीक से देख लीजिए यह देखिए पूरा स्कूर दिखा रहा हूं मैं यहां से आप चेक कर पाऊगे अभी इसमें 95 परसेंट हुआ है रेड्मी 3S पर चलो इसको पहले कम्प्लीट होने देते हैं देखिए 99 परसेंट पर है तो यह कम्प्लीट हो जाए उसके बाद मैं दिखाता हूं देखिए इसमें अब आया है 43,749 ठीक है इसका पूरा स्कूर भी आप देख सकते हो यह देखिए तो दोनों में डिप्रेंस आप समझ सकते हो सायथ एक में 43, 3000 देख मैं 76,000 ठीक है अब दोनों का डिफरेंस आप समझी लो कितना कौंस में किसमें द्रम है तो चलो अब दोनों में गेमिंग टेस्ट देने वाला हूं आप दोनों कैसा गेम चलता है आप लोगों को इस स्टाट कर दिखाता हूं यह देखो मैं दोनों में एक गेम ट्रे कि इसमें देखिए ये तो प्ले हो चुका है अगो देखिए इसमें गेम चल रहा है अभी इसमें थोड़ा देखिए देखिए रेडमी नोट 3 का क्वालेटी बहुत बढ़िया है और इसमें बहुत अच्छा क्वालेटी में ग्राफिक्स भी बहुत अच्छा क्वालेटी में मिलता है देख सकते हो आप और इसमें स्मूतली वर्क भी हो रहा है दोनों में परफेक्टली काम कर रहा है मगर रेड गेम दिखाता हूं सब यह मैंने डाउंलोड किया है तो चलो मैं सब यह दिखाता हूं चलो इसका ब्राइडनेस थोड़ा बढ़ा लेता हूं चलिए देखिए कौन साइब पहले स्टार्ट होता है जैसे की देख रहे हैं रेड्मी नोट 3 का स्टार्ट हो चुका है मगर रेड्मी 3S पर अभी लोडिंग हो रहा है देखिए अब इस पर चलो हुआ है दोनों का ही ग्राफिक सेम है कि दोनों में कोई लैग नहीं है कुछ भी नहीं आ रहा है दोनों ही पर्फेक्ट ली वर्क कर रहा है मगर रेड्मी नोट 3 थोड़ा बेटर है अगर आप है भी गेमर है तो रेड्मी नोट 3 आपके लिए बना है ज़रूर खड़ी दिये इसको तो चलिए अब मैं चलिए अब मैं आप लोगों को नोबाथरी दिखाने वाला हूं तो नोबाथरी सब्सक्राइब का गेम है तो इसमें अगर कोई लैगा है तो समझ लेना मूबाइल में दम नहीं है तो चलिए दोनों ही स्टाट करता हूं एक साथ देखिए दोनों में इस्टाट हो रहा है जैसे कि देख रहे हैं थोड़ा लाइट का पावल्लम है देखिए रेडिमी नोट 3 में थोड़ा फस्ट हो गया थोड़ा ठीक है चलिए स्टाट करते हैं देखिए यह वाला रेडिमी 3S है यह वाला रेडिमी नोट 3 है तो देखते हैं कौन सा पहले स्टाट होता है और आपको थोड़ा दिखाने बाला भी हूँ कोई लैग आता है या नहीं कुछ भी होता है या नहीं है कि चली है दोनों जारोने भोड रहा है चली सब्सक्राइब 맛있 सब्सक्राब कोई भी लेट होँ नहीं हुने मगर एवाला चले इस को मैं पहले दिखाते था हूँ यह वालना या या दिछाता हूं ना सब देखिए कोई भी लैग नहीं है कुछ भी नहीं है जैसे कि देख रहे हो ग्राफिक्स भी बढ़िया है देखिए मैं सभी तरफ भूआ रहा हूं कोई कोई भी लैग नहीं आ रहा है कुछ भी नहीं आ रहा है आप लोग देख भी सकते हो मैं चलिए थोड़ा रन करके देखते हैं देखिए परफेक्टली वर्क होड़ा है कोई भी लैग नहीं आ रहा है तो चलो ठीक है अब हम रेड्मी 3S को प्ले करके देखते हैं तो जैसे कि देख रहे हैं अभी आटो प्ले होड़ा है देखिए देखिए तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं कोई भी पर्ब्लम आता है या नहीं देखिए पर्फेक्ट लिवार्ट खोड़ा है कोई भी लेग नहीं है देखिए मैं राउंट कर रहा हूं इधर इधर कुमा रहा हूं देखिए कोई भी लेग नहीं है देखिए कोई भी लेग नहीं होड़ा है ठीक है चलो थोड़ा मैं आगे बढ़ता हूं देखिए कोई भी लेग नहीं होड़ा है ठीक है तो जैसे कि देख रहे हैं दोनों ही पर्फेक्ट वर्क होड़ा है चलो है मार दिया मुझे तो जैसे कि आपने देख लिया दोनों में कोई भी इस्व नहीं था परफेक्ट ली वर्क हुआ ठीक है तो दोनों में गेमिंग बहुत बढ़िया हो रहा है मगर मैं तो रिकमेंट करता हूँ आप अगर हेवी गेमर हो तो रेडमी नोट 3 आपके लिए है तो रेडमी नोट 3 ले लिए आप चलिए देखते हैं बैक्रोंड का एप्लिकेशन कैसा काम करता है मतलब माल्टि टक्सकिंग देखिए यहां पर चलिए रकेंपशन करते हैं देखिए दोनों ही बैक्राइट पर नहीं था अब चलिए दुसरा एक देखता हूँ चलिए रेकॉडर देखते हैं देखिए कोई भी बैक्राइट पर नहीं था अब चलो मैं आपको इसकेनर दिखाता हूँ देखिए इसमें इसमें भी कोई बैक्गाउंड पर नहीं है चलो एफम रिडियो दिखाता हूँ देखिए दोनों ही पहले से स्टाट होड़ा है ठेक है चलो कुड़ो मौन करके दिखाता हूँ दोनों रेड्मी 3S बैक्गाउंड पर था मगर रेड्मी नोट 3 बैक्गाउंड पर नहीं है चलो एदर ओन करके दिखाता हूँ देखिए दोनों ही ठीक टक है चलिए आप आपको मैं प्लेइश्टर ओन करके दिखाता हूँ चलो प्लेश्टर से पहले मैं आमाजून अन कर लेता हूँ आप यह माजून किदर है यह रहा है माजून देखिए 3S बैक्ग्राउंड पर रखा है सेप करके मगर यह बाला नहीं था चलिए कैमेरा देख लेते हैं देखिए कैमेरा दूनों ही स्यम कोई भी बैक्गाउंड पर नहीं था अब चलो गेम्स देख लेते हैं चलिए टेंपल रहं देखते हैं देखिये यह वाला बैक्ग्गाउंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए वीडियो देखने के लिए अगर अच्छा लगा तो लाइक करिए और कुछ पावलम है तो कॉमेंट पर पूछिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए वीडियो देखने के लिए थैंक यू